नमस्कार, कैसे हो? हिंदी की क्लास में Orbis School की तरफ से आपका फिर से स्वागत है। हमने त वर्ग के पांचों व्यंजन सीखे, चलो उसको दोहराते हैं। त, थ, द, ध, न। उसके बाद में आता है व्यंजन प। परंतु व्यंजन प सीखने से पहले हम एक गाना गाएंगे और वो गाना है, पके पेड़ पर पका पपीता, पका पेड़ या पका पपीता, पके पेड़ को पकड़े पिंकू, पिंकू पकड़े पका पपीता। कितना मुश्किल ये गाना जरा गा के सुनाना, पके पेड़ को पकड़े पिंकू, पिंकू पकड़े पका पपीता। क्या हो रहा है ये गाने में? एक व्यंजन बार बार रिपीट हो रहा है। कौन सा व्यंजन है ये? व्यंजन प। सही बताया, प से पपीता, प से पेड़, प से पिंकू। तो आज हम व्यंजन प और उससे शुरू होने वाले शब्द सीखेंगे। तो चलो सीखते हैं व्यंजन प। प से पपीता, बच्चों आपको दोहराना है। प से पंखा, ये टेबल पे रखने वाला पंखा है, और ये वाला पंखा है जो छत पे होता है, ये भी प से पंखा है। और ये वाला पंखा हाथ में पकड़ते हैं। प से पंखा। प से पेड़ जो हमको ताजे ताजे फ्रूट्स देता है, फल देता है। प से पुस्तक मतलब बुक्स। और प से पानी होता है जो नल में से आ रहा है। प से पलंग जिसके ऊपर हम सो जाते हैं। और प से होता है पगड़ी जो सर पे पहनी जाती है। और प से होता है पत्ता जो झाड़ पे होता है। और प से होती है पतंग जो आसमान में उड़ती है।
Now it's writing time. So first thing we require is my skill book. On page number 6565 we will do our writing practice of Vyanjan प। और व्यंजन प लिखने से पहले हम लेफ्ट साइड कॉर्नर में आज का डेट लिखेंगे जो कि है 20.8.20। Vyanjan प लिखने के लिए पहले आपको अपनी पहली लाइन पे पेंसिल रखनी है, फिर सीधा लाइन बनाना है जो दूसरी लाइन को टच करेगा। फिर वहाँ से टर्न लेते हुए थोड़ा सा कर्व बनाते हुए थोड़ा सा ऊपर जाना है, जैसे कि हम you for umbrella बनाते हैं। फिर उसको वहाँ ही छोड़ देना है। फिर पहली लाइन और तीसरी लाइन के बीच में सीधा लाइन बनाना है।
ये हो गया आपका प से पतंग और उसके ऊपर स्लीपिंग लाइन बनाना ना भूले। और एक बार लिखेंगे, पहली लाइन और दूसरी लाइन के बीच में सीधा लाइन, थोड़ा सा कर्व, थोड़ा सा ऊपर जाना है स्लांट, इधर थोड़ा सा गैप बनेगा। फिर पहली लाइन और तीसरी लाइन के बीच में सीधा लाइन बनाओगे और पहली लाइन पे बनाओगे आप स्लीपिंग लाइन। ये हो गया आपका प से पतंग। अभी हम ट्रेसिंग प्रैक्टिस होने के बाद में अपने आप लिखेंगे। कौन सी लाइन से लिखना शुरू करोगे? सही बताया, पहली लाइन। पहली लाइन और दूसरी लाइन के बीच में सीधा लाइन, फिर दूसरी लाइन को टच करके वहाँ से कर्व बनाते हुए थोड़ा सा ऊपर जाके उसको छोड़ देना है। फिर पहली लाइन और तीसरी लाइन के बीच में सीधा लाइन बनाना है। ये हो गया आपका प, परंतु उसके ऊपर स्लीपिंग लाइन बनाना नहीं भूलना है। प से पतंग, प से पवन, प से पेड़, पहली और दूसरी लाइन के बीच में सीधा लाइन, थोड़ा सा कर्व, थोड़ा सा स्लांट और छोड़ दो। फिर पहली लाइन और तीसरी लाइन के बीच में सीधा लाइन और फर्स्ट लाइन पे स्लीपिंग लाइन। ये हो गया आपका प से पवन, प से पेड़, प से पतंग, प से पत्ता। और एक बार लिखेंगे, पहली लाइन और दूसरी लाइन के बीच में सीधा लाइन, कर्व बनाते हुए थोड़ा सा ऊपर, पहली लाइन और तीसरी लाइन के बीच में सीधा लाइन और पहली लाइन पे स्लीपिंग लाइन, प से पतंग। आपको ये पूरा पेज लिखना है और अच्छे से राइटिंग प्रैक्टिस करनी है। हमने त वर्ग के पांचों व्यंजन कैसे लिखते हैं उसकी प्रैक्टिस माई स्किल बुक में की। अभी हम त वर्ग के पांचों व्यंजन कैसे लिखते हैं उसकी प्रैक्टिस हिंदी की नोटबुक में भी करेंगे। इसके लिए आपको हिंदी की नोटबुक चाहिए। जैसे कि आप हमेशा लिखते हो वैसे ही लेफ्ट साइड पे आपको आज का डेट लिखना है twenty dot eight dot twenty, और वो लिखने के बाद में आपको ऐसे व्यंजन साथ में लिखने हैं। आप त, थ, द, ध, न वैसे नहीं लिखना है, आप पूरा लाइन साथ में लिखोगे। जैसे कि त, थ, द, ध, न। खत्म होने के बाद में दूसरी लाइन में वापस वैसे ही बोलना है और लिखते जाना है। त, थ, द, ध, न। खत्म होने के बाद में वापस यहाँ से शुरू, त, थ, द, ध, न। ऐसे करने से आपको पूरा त वर्ग साथ में कैसे लिखते हैं वो अच्छे से समझ में आ जाएगा। मुझे आशा है बच्चों आपको व्यंजन प उससे शुरू होने वाले शब्द और उसको लिखते कैसे हैं वो अच्छे से समझ में आया होगा और त वर्ग भी साथ में कैसे लिखते हैं वो अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।